Welcome to my channel Nursing Education 123. Drug presentation on Deriphyllin. So let's start. अब हम Deriphyllin के बारे में बताएंगे। Deriphyllin Deriphyllin is a condition of two bronchodilator. Deriphyllin एक ऐसी कंडीशन है जिसमें टू ब्रोंकोडायलेटर्स होते हैं, इटोफाइलिन इटो एंड थियोफाइलिन। इटोफाइलिन और थियोफाइलिन होते हैं। They belong to a family of medicine called bronchodilator. ये एक मेडिसिन की ऐसी फैमिली से बिलोंग करते हैं जिसे ब्रोंकोडायलेटर कहते हैं। And work by widening the air passage in your breath more easily and feel less congested. जो ब्रोंकाई को डायलेट करते हैं और सांस लेने में आसानी होती है। अब नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ ब्रोंकोडायलेटर्स। इसमें फर्स्ट है सिंपैथोमिमेटिक एजेंट, सेकंड है जेंथीन डेरिवेटिव्स एंड थर्ड है एंटीकोलिनर्जिक्स एजेंट। अब इसमें Deriphyllin का generic name, brand name and classification बना बताएंगे। जेनरिक नेम है etofylline and theophylline, brand name है Deriphyllin, क्लासिफिकेशन है ब्रोंकोडायलेटर्स। एंड सेकेंड है mechanism of action. Mechanism of action means ये किसमें काम करती है। Deriphyllin जो है वो ब्रोंकाई के मसल्स को स्मूथ करती है और सांस लेने में ये आसानी होती है इससे। एंड नेक्स्ट है route, dose and frequency. Route इसका क्या होगा, ओरल होगा, I M means intramuscular, I V means intravenous. And dose होगा 150 M G to 300 M G, two M L होगा। फ्रीक्वेंसी इसकी होगी O D one once a day, B D मतलब बाईस अ डे, एस ओ एस जब इमरजेंसी होगी।
उसके बाद में आएगा तब।
इंडिकेशन मतलब किस कंडीशन में ड्रग्स दे सकते हैं। सी ओ पी डी में दे सकते हैं, means chronic obstructive pulmonary disease होगी तब दे सकते हैं, अस्थमा में दे सकते हैं, इन्फेंट एपनिया होगी तब दे सकते हैं, मॉडरेट ब्रोंको स्पाज्म हो जाएगा तब देंगे। कॉन्ट्रा इंडिकेशन मीन्स किस कंडीशन में ये ड्रग नहीं दे सकते। थर्ड ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी, जब प्रेगनेंसी का थर्ड ट्राइमेस्टर होगा तब ये मेडिसिन नहीं दे सकते हैं। सीजर्स हो जाएंगे तब नहीं दे सकते, लीवर में लीवर प्रॉब्लम होगी तब नहीं दे सकते, अल्कोहलिज्म एंड डायबिटीज़ पेशेंट होगा तो उसे नहीं दे सकते हैं। उसके बाद में आएगा adverse effect, headache, insomnia, diarrhoea, arrhythmias, irritability, dizziness, over active thyroid gland.
जब ये ड्रग देंगे तो नर्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो यहाँ लिखा जाएगा। To assess patient according to his condition, patient को असेस करना है उसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग। देन उसके बाद में आएगा to assess the vital signs, उसके वाइटल साइन असेस करने means TPR, TPR means temperature, pulse, respiration.
Next है to instruct
About the right time dose, जैसे कि ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के राइट राइट्स होते हैं उसी के अकॉर्डिंग नर्स पेशेंट को डोज डोज देगी। जैसे कि राइट रूट हो गया, राइट टाइम हो गया, राइट डोज हो गया, इसी के अकॉर्डिंग नर्स पेशेंट को मेडिसिन प्रोवाइड कराती है। देन नेक्स्ट है nurse should monitor drug adverse reaction. Nurse को हमेशा मॉनिटर करना चाहिए ड्रग का adverse reaction.
should instruct the patient how to
Use metered dose inhaler और नेबुलाइजर। नर्स पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करती है कि उसे कितनी डोज इनहेल करनी है और कितनी नेबुलाइजर के साथ बिब्लियोग्राफी।
के बाद में आएगा
बिब्लियोग्राफी मैंने इसमें तीन बुक से रेफरेंस लिया तो तीन बुक से लिखा है। अगर मिनिमम दो बुक तो होनी ही चाहिए। अगर आप नेट से ले रहे हैं रेफरेंस तो नेट का भी रेफरेंस डालेंगे। Thanks.
Thanks for watching video. अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।